उधर मुरादाबाद में बारिश से नगर निगम की पोल उस वक्त खुल गई जब शहर के कई इलाकों में सड़क धंस गई और सड़क में कार फंस गई। आपको बता दें, मुरादाबाद में पिछले कई साल से सीवर लाइन बिछाई जा रही है, जिससे तमाम सड़कें खुली छोड़ दी जाती हैं और यहां इसी तरह के हादसे होते रहते। हादसों में अब तक तीन लोगों की मौत भी हो चुकी है। आरोप है पूरे मामले में नगर निगम सिर्फ अनदेखी कर रहा है, जिसके चलते लोगों की जान खतरे में पड़ जाती है। उधर मुरादाबाद में बारिश से नगर निगम की पोल उस वक्त खुल गई जब शहर के कई इलाकों में सड़क धंस गई और सड़क में कार फंस गई। आपको बता दें, मुरादाबाद में पिछले कई साल से सीवर लाइन बिछाई जा रही है, जिससे तमाम सड़कें खुली छोड़ दी जाती हैं और यहां इसी तरह के हादसे होते रहते। हादसों में अब तक तीन लोगों की मौत भी हो चुकी है। आरोप है पूरे मामले में नगर निगम सिर्फ अनदेखी कर रहा है, जिसके चलते लोगों की जान खतरे में पड़ जाती है। उधर मुरादाबाद में बारिश से नगर निगम की पोल उस वक्त खुल गई जब शहर के कई इलाकों में सड़क धंस गई और सड़क में कार फंस गई। आपको बता दें, मुरादाबाद में पिछले कई साल से सीवर लाइन बिछाई जा रही है, जिससे तमाम सड़कें खुली छोड़ दी जाती हैं और यहां इसी तरह के हादसे होते रहते। हादसों में अब तक तीन लोगों की मौत भी हो चुकी है। आरोप है पूरे मामले में नगर निगम सिर्फ अनदेखी कर रहा है, जिसके चलते लोगों की जान खतरे में पड़ जाती है। उधर मुरादाबाद में बारिश से नगर निगम की पोल उस वक्त खुल गई जब शहर के कई इलाकों में सड़क धंस गई और सड़क में कार फंस गई। आपको बता दें, मुरादाबाद में पिछले कई साल से सीवर लाइन बिछाई जा रही है, जिससे तमाम सड़कें खुली छोड़ दी जाती हैं और यहां इसी तरह के हादसे होते रहते। हादसों में अब तक तीन लोगों की मौत भी हो चुकी है। आरोप है पूरे मामले में नगर निगम सिर्फ अनदेखी कर रहा है, जिसके चलते लोगों की जान खतरे में पड़ जाती है। उधर मुरादाबाद में बारिश से नगर निगम की पोल उस वक्त खुल गई जब शहर के कई इलाकों में सड़क धंस गई और सड़क में कार फंस गई। आपको बता दें, मुरादाबाद में पिछले कई साल से सीवर लाइन बिछाई जा रही है, जिससे तमाम सड़कें खुली छोड़ दी जाती हैं और यहां इसी तरह के हादसे होते रहते। हादसों में अब तक तीन लोगों की मौत भी हो चुकी है। आरोप है पूरे मामले में नगर निगम सिर्फ अनदेखी कर रहा है, जिसके चलते लोगों की जान खतरे में पड़ जाती है।